सभी को नमस्कार। मैं डॉक्टर प्रशांत कुमार, सहायक आचार्य, व्यावसायिक प्रशासन विभाग, राजकीय लोहिया महाविद्यालय की ओर से आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज की इस वीडियो में हम विपणन के कार्य अथवा विपणन के क्षेत्र के संबंध में भौतिक वितरण संबंधी क्रियाएँ जो हैं उनका हम अध्ययन करेंगे, या भौतिक वितरण संबंधी कौन से कार्य होते हैं जो कि विपणन का अंग अथवा उसका हिस्सा माने जाते हैं, वो मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ। तो हम शुरुआत करेंगे विपणन के भौतिक वितरण कार्य के स्वरूप की सबसे पहले, और फिर हम इसके अंतर्गत क्या-क्या किया जाता है वो मैं आपको बताऊंगा। तो विपणन का जो भौतिक वितरण का कार्य है या जो Physical Distribution होता है, इसमें कौन सी क्रियाएं सम्मिलित होती हैं ये हमें देखना है। तो विपणन के भौतिक वितरण कार्य में विपणनकर्ता या Marketing करने वाला व्यक्ति ऐसे काम करता है या ऐसी क्रियाएं संपन्न करता है जिनके माध्यम से वस्तु का जो निर्माता है उससे और ग्राहक तक उत्पाद या वस्तुएं पहुंच सकें, वो सारे Physical Distribution में माने जाते हैं। यानी निर्माता या उत्पादक जो वस्तुएं बनाता है वो सारी वस्तुएं बनने के उपरांत ग्राहकों या उपभोक्ताओं तक पहुंचती हैं। तो उस दौरान अ, कितने मतलब चैनल्स होते हैं, या यूँ कह लें कि भाई निर्माता से और वस्तु बनने के बाद में ग्राहक तक कैसे पहुंचती है, तो उसका क्या तरीका है, और उस, उस मार्ग में या उस, उस, उस प्रक्रिया में कितने स्टेप्स हैं या कैसे वो प्रक्रिया संपन्न की जाती है, वो हमें इसको देखना है। तो Physical Distribution या भौतिक रूप से वस्तुएं कैसे पहुंचाई जाती हैं निर्माता से ग्राहकों तक, वो इसमें सम्मिलित किया जाएगा। तो इस, इस कार्य में ग्राहकों को उनकी आवश्यकताओं के अनुरूप जो वस्तुएं हैं या उत्पाद हैं वो उचित मात्रा में और सही स्थान और सही समय पर उप-, कैसे उपलब्ध करवाए जा सकते हैं, वो सारे कार्य यहाँ पर संपन्न करने होते हैं। तो भौतिक वितरण कार्य में मूलतः तीन कार्य सम्मिलित किए जाते हैं। पहला काम होता है स्टोरेज फंक्शन या भंडारण का काम, दूसरा होता है परिवहन का कार्य, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जब वस्तुएं ले जाई जाती हैं तो वो ट्रांसपोर्टेशन के माध्यम से होता है, और तीसरा होता है इन्वेंट्री मैनेजमेंट का, यानी हमें जो हमारे पास स्टॉक है उसका मैनेजमेंट भी करना है। अब ये कैसे करना है ये मैं आपको समझाने जा रहा हूँ। तो ये चीज़ हमें इस रूप में ध्यान रखनी है कि Physical Distribution Function में भंडारण और परिवहन की क्रियाएं महत्वपूर्ण हैं और साथ ही साथ स्कंद प्रबंध उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसी के आधार पर फिर ये सारा का सारा Physical Distribution का जो काम है वो कंप्लीट होता है। तो आज की जो हमारी अर्थव्यवस्थाएं हैं चाहे किसी भी देश की अर्थव्यवस्था देखें या पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था को देखें तो जो व्यवसाय करने की जो जटिलताएँ हैं या जो चुनौतियाँ हैं वो काफ़ी बढ़ गई हैं। तो ऐसी स्थिति में हमें Physical Distribution का जो काम है उसको भी बहुत इफ़ेक्टिव तरीके से करना है और उसके लिए हमें अच्छे से पहले प्लानिंग करनी है कि कैसे हम इस काम को करेंगे। और हमें साथ ही साथ मार्केट में जो ट्रेंड्स हैं या मार्केट में किस तरीके से Physical Distribution का जो सिनेरियो है वो समय समय पे बदलता है, वो भी हमें देखना है। तो सबसे पहले हम करेंगे इसमें स्टोरेज का काम। तो Physical Distribution का जहाँ काम होगा उसमें सबसे पहला काम होगा भंडारण कार्य या भंडारण का, यानी कि आपको जो वस्तुएँ आपने बनाई हैं निर्माता के रूप में या उत्पादक के रूप में, उन वस्तुओं का आपको भंडारण करना है, स्टोरेज करना है। अब स्टोरेज तीन स्तर पर होगा। एक तो निर्माता या उत्पादक स्टोरेज करेगा यानी भंडारण की व्यवस्था करेगा। दूसरा निर्माता से सामान खरीदने वाला होता है थोक व्यापारी, तो थोक व्यापारी भी अपने पास भंडारण करेगा। और तीसरा होता है फुटकर व्यापारी या रिटेलर जो है वो भी अपने पास स्टॉक करेगा। जैसे आप बाजार से मान लीजिए कोई जनरल स्टोर से कोई सामान खरीदने के लिए जाते हैं तो जनरल स्टोर पे जो डिफरेंट आइटम्स मिलते हैं तो जो वो फुटकर व्यापारी है, रिटेलर है एक बाजार में, तो वो भी अपने पास स्टॉक रखता है सामान का, तो उसका स्टोरेज की कैपेसिटी कम होती है। लेकिन उसने जिससे खरीदी है यानी थोक व्यापारी से या होलसेलर से जो सामान उसने खरीदा है उसकी कैपेसिटी उससे ज़्यादा होती है स्टोरेज की, यानी उसके पास उससे ज़्यादा माल का भंडारण होता है और उससे ज़्यादा फिर निर्माता के पास होता है। तो निर्माता के पास भी भंडारण की व्यवस्था होगी, थोक व्यापारी के पास भी होगी और फुटकर व्यापारी के पास भी होगी। थोक व्यापारी यानी जो बड़ी मात्रा में माल का माल बेचता है और फुटकर व्यापारी जो छोटी-छोटी मात्रा में माल बेचता है या जिससे ग्राहक सीधा माल खरीदता है। तो इस रूप में हमें देखना है। तो भंडारण कार्य में हमें ये बात ध्यान में रखनी है कि जब उपभोक्ता फुटकर व्यापारी से माल खरीदता है तो फुटकर व्यापारी का जो स्टॉक होता है वो कम होता है। तो ऐसी स्थिति में फिर वो क्या करेगा, वो थोक व्यापारी से उस स्टॉक को पूरा करने के लिए मांग करेगा कि भाई मेरे पास इतना माल कम जो बिक गया है और अब इतनी शॉर्टेज है, इसलिए आप इतना माल मेरे पास और भिजवा दें। और थोक व्यापारी जैसे ही अपने स्टॉक में से निकाल करके सामान फुटकर व्यापारी को भेजेगा, वैसे ही वो निर्माता या उत्पादक को भी इंफॉर्मेशन देगा कि भाई मेरे पास जो स्टॉक है वो उसमें से भी इतना स्टॉक बिक गया है, तो मेरे पास भी अब आप और सामान बना करके भिजवा दें। तो इस प्रकार बाजार की जो मांग है उसको ध्यान में रखते हुए और साथ ही साथ ग्राहक की आवश्यकता, उसकी रुचि, पसंद नापसंद को ध्यान में रखते हुए और जो निर्माता है वो भंडारण करता है और उसी आधार पर फिर थोक व्यापारी करता है और फिर फुटकर व्यापारी करता है, क्योंकि फुटकर व्यापारी थोक व्यापारी से माल खरीदता है और थोक व्यापारी निर्माता से माल खरीदता है और इस प्रकार तीनों ही जो है अपना अपना स्टॉक मेंटेन रखते हैं। अब इंपॉर्टेंट फैक्टर एक ये भी है कि भंडारण का जो कार्य है, उस कार्य में हमें वस्तुएँ कैसी हैं या जो हमने प्रोडक्ट बनाया है उसकी नेचर क्या है, नेचर ऑफ प्रोडक्ट वो क्या है, वो हमें देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसी के अनुरूप हमें भंडारण या जिसको हम गोदाम या वेयर हाउस कहते हैं या जहाँ वस्तुएँ कुछ समय के लिए सुरक्षित रखी जा सकती हैं उस स्थान को कहते हैं, तो वो हमें उस अनुरूप ही व्यवस्थाएँ करनी होंगी। जैसे मान लीजिए आप दूध या सब्जी का भंडारण करते हैं तो दूध और सब्जी को कितने दिन तक हम सुरक्षित रख सकते हैं, शीत भंडार या कोल्ड स्टोरेज के रूप में होगा हमारे पास जो स्टोरेज होगा तो वो किस रूप में होगा हमें देखना है। ऐसे मान लीजिए हमें शराब रखनी है या हमें चावल गेहूँ रखने हैं या हमें रेडीमेड कपड़े जो हैं वो रखने हैं या हमें गाड़ियों में या टू व्हीलर्स में लगने वाले जो टायर हैं वो रखने हैं, तो आखिर हमें किस चीज़ का स्टोरेज करना है उसके अकॉर्डिंग हमें स्टोरेज की जो फैसिलिटीज़ है वो डेवलप करनी होंगी। वो चाहे निर्माता हो, चाहे थोक व्यापारी हो और चाहे फुटकर व्यापारी हो, तीनों को इस रूप में और ये जो नेचर ऑफ प्रोडक्ट है वो देखना ज़रूरी होता है। तो इस प्रकार से हमें भंडारण की अच्छी सुविधाएँ यदि हम डेवलप कर लेते हैं तो हम एक प्रकार से भौतिक वितरण का या Physical Distribution का एक पड़ाव या एक जो काम है वो पूरा कर लेते हैं या एक पड़ाव पार कर लेते हैं। अब हम दूसरा काम करेंगे Physical Distribution के लिए। पहले हमने माल इकट्ठा कर लिया तीनों ही स्तर पर, यानी निर्माता ने भी कर लिया, थोक व्यापारी ने भी कर लिया और फुटकर व्यापारी ने भी कर लिया। अब हम क्या करेंगे, अब हम ट्रांसपोर्टेशन का अरेंजमेंट करेंगे, क्योंकि हमें एक स्थान से दूसरे स्थान पर बाजार में माल जो है पहुंचाना होता है, निर्माता से थोक व्यापारी तक, थोक व्यापारी से फुटकर व्यापारी तक और फुटकर व्यापारी से फिर उपभोक्ता तक हमें पहुंचाना है। तो उत्पादन जहां होता है, यानी उत्पादन का जो स्थल है या जहां उत्पादन का स्थान है, वहां से लेकर के ग्राहक या उपभोक्ता तक जो सामान पहुंचता है वो भौगोलिक रूप से या एक स्थान से दूसरे स्थान पर ज्योग्राफिकली जो है, एक शहर से दूसरे शहर में, एक गांव से दूसरे गांव में, एक राज्य से दूसरे राज्य में, एक देश से दूसरे देश में, इस प्रकार से और ये होता है। तो अब इसके लिए क्या किया जाए, तो इसके लिए हमारे पास तीन ऑप्शन है। एक जल मार्ग है, एक सड़क मार्ग या थल मार्ग है जिसको थल मार्ग कहते हैं, और तीसरा एक है वायु मार्ग या एयर जो ट्रांसपोर्टेशन है। तो हमें रेल, ट्रक, वायुयान या हवाई जहाज़, पानी में चलने वाले जहाज़ या जो पार्सल पोस्ट की व्यवस्थाएं हैं या ट्रांसपोर्टर्स हैं या तो, तो उन सब के साथ हमें कॉन्टेक्ट्स भी करने हैं, उनके सबके साथ हमें एग्रीमेंट्स करने हैं, उनके साथ अपना एक लाइजनिंग डेवलप करनी है। साथ ही साथ हमें ये भी तय करना है कि भाई क्या उनसे हम डायरेक्ट काम करवाएं या हम खुद के ट्रक खरीदें। यदि हमारा मान लीजिए बड़ा नेटवर्क है तो हम खुद का भी अपना एक ट्रांसपोर्टेशन विंग जो है अपनी कंपनी में डेवलप कर सकते हैं, यदि हमारा काम केवल सड़क मार्ग से चलता हो तो। और मान लीजिए हमारा काम रेल मार्ग से चलता है तो फिर हमें रेलवे के साथ जो माल गाड़ियाँ होती हैं उनके माध्यम से हम जो माल भेजते हैं तो वहाँ से हमें और उनका उपयोग करना है। ऐसे ही एयर कार्गो या जो सामान ढोने वाले जो हवाई जहाज़ होते हैं उनके माध्यम से कर सकते हैं। पानी के जो जहाज़ हैं उनमें भी सामान एक एक देश से दूसरे देश में या एक राज्य से दूसरे राज्य में पहुंचाया जाता है, वो देखना है। और पार्सल व्यवस्थाएं भी जैसे डाक विभाग द्वारा दी जाती है। तो मान लीजिए कोई बहुत कीमती सामान है, लेकिन वो उसके जो साइज़ है वो कम है या कम मात्रा में वो और वज़न में भी कम है तो जैसे हीरे हैं या और कोई दूसरा मान लीजिए आइटम है तो वो हमें उस हिसाब से हम जैसे कोरियर है या जो पार्सल व्यवस्था है, उसके माध्यम से भी हम जो है कर सकते हैं। बस हमें ये ध्यान रखना है कि हम जो गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, उनको भी और ढंग से हम फॉलो करें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इस प्रकार से हम परिवहन की जो सुविधाएँ हैं, उनका विकास और विस्तार बहुत मायने रखता है हमारे लिए। और क्योंकि यदि ये ऐसा नहीं होता है तो फिर हम एक देश से दूसरे देश में, एक राज्य से दूसरे राज्य में, एक शहर से दूसरे शहर में, एक गाँव से दूसरे गाँव में और जो हमने वस्तुएँ बनाई हैं उनको नहीं पहुँचा पाएँगे या पहुँचा भी पाएँगे तो लेट पहुँचा पाएँगे। तो लेट पहुँचेंगे, पहुँच, यदि पहुँचती है वो वस्तुएँ तो वो बिक नहीं पाएँगी समय पर। तो एक तो समय पर पहुँच जाएँ, समय पर उनकी बिक्री सुनिश्चित हो जाए, उसके लिए क्या चाहिए? उसके लिए ट्रांसपोर्टेशन का जो काम है या जो ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटीज़ हैं उनका भी ही और अच्छा होना ज़रूरी है ताकि हम उनका अच्छे से उपयोग कर सकें। और यदि ऐसा होता है तभी किसी भी देश में व्यवसाय और उद्योग का विकास होता है। और किसी भी देश में व्यवसाय और उद्योग का विकास करने के लिए आधारभूत संरचना के रूप में हमें ट्रांसपोर्टेशन का जो स्ट्रक्चर है उसको बहुत अच्छे से डेवलप करना चाहिए। अब बारी आती है Physical Distribution में तीसरा काम की। तीसरा काम है स्कंद प्रबंध, यानी कि स्टॉक मैनेजमेंट, या जिसको हम इन्वेंट्री मैनेजमेंट के नाम से भी जानते हैं। इन्वेंट्री या स्टॉक में तीन चीज़ें शामिल हैं, रॉ मटेरियल है, वर्क इन प्रोग्रेस है और फिनिश्ड गुड्स है। एक तो कच्चा माल होता है हमारे पास इन्वेंट्री के रूप में, एक हमारा वो माल जो कि अभी वर्क इन प्रोग्रेस है, जिसका कि अभी काम चल रहा है, और एक वो माल जो हमने बना लिया है, यानी फिनिश्ड गुड्स हैं या जो वस्तुएँ बन चुकी हैं। तो there are three type of inventory. तो ये जो तीन प्रकार की जो इन्वेंट्री है उसका भी हमें मैनेजमेंट करना होगा कि भाई हमारे पास ज़रूरत से ज़्यादा कच्चा माल नहीं होना चाहिए और ज़रूरत से कम भी नहीं होना चाहिए। ज़रूरत से ज़्यादा होगा तो वो वेस्टेज पड़ा रहेगा और ज़रूरत से मान लीजिए कम होगा तो जितना प्रोडक्शन हमें करना है उसके लिए यदि हमारे पास कच्चा माल ही नहीं है तो फिर हम लाभ नहीं कमा पाएँगे, क्योंकि उतना माल हम बना ही नहीं पाएँगे तो बेचेंगे कहाँ से। तो कर ज़रूरत से ज़्यादा रॉ मटेरियल भी नहीं हो हमारे पास, नहीं तो वो ख़राब हो जाएगा, और ज़रूरत से कम भी नहीं हो, ये ध्यान रखना है। ऐसे ही वर्क इन प्रोग्रेस की जो स्पीड है, यानी कि कोई माल प्रक्रिया में या प्रोग्रेस में, वर्क इन प्रोग्रेस में ज़रूरत से ज़्यादा समय तक पड़ा रहा तो वो ख़राब हो जाएगा। और मान लीजिए हमने उसको बहुत जल्दी बना दिया जबकि उसमें थोड़ा हमें समय लगाना चाहिए था, तो उसकी क्वालिटी प्रभावित होगी, तो वो भी हमें ध्यान रखना है। तीसरी बात है फिनिश गुड्स, जो माल बन करके तैयार हो गया, बन करके तैयार हो गया वो बहुत दिनों तक हमें गोदाम में नहीं रखना है, हमें जल्दी से जल्दी उसको बेचना है। यदि हम बहुत लंबे समय तक गोदाम में रखते हैं तो वो हमारी जो उसमें जो हमने समय, धन, श्रम खर्च किया है, हमारी पूंजी जो खर्च की है, वो एक प्रकार से ब्लॉक हो जाती है। तो हमें वो चीज़ भी ध्यान रखनी है कि जो माल बन करके तैयार हो गया है वो भी हमें लंबे समय तक अपने पास ही नहीं रखना है, क्योंकि वो हमने बेचने के लिए बनाया है। तो जितना जल्दी हम बेचेंगे उतना ही जल्दी हमारे पास रिटर्न यानी कि जो धन होगा, जो पैसा होगा वो आएगा, और वो पैसा यदि हमारे पास आएगा तो ही हमारी जो है कॉस्ट मीट आउट होगी और हम प्रॉफिट कमाएँगे। तो रॉ मटेरियल का भी मैनेजमेंट करना है, वर्क इन प्रोग्रेस पे भी ध्यान देना है और फिनिश गुड्स पर भी ध्यान देना है। तो अब इसके लिए क्या करें, इसके लिए बहुत सारे मेथड्स हैं जो कि कॉस्ट अकाउंटिंग में एक चैप्टर आता है, इन्वेंट्री मैनेजमेंट, फाइनेंशियल मैनेजमेंट वाला जो पेपर है उसमें भी ये पेपर जो है कंटेंट दिया हुआ है, जिसको कि आप इन्वेंट्री मैनेजमेंट के नाम से पढ़ते हैं। तो इसकी कई सारी टेक्निक्स हैं, A B C analysis method है, रीऑर्डर लेवल मेथड है, ई ओ क्यू जिसको हम इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी कहते हैं वो भी इसका एक तरीका है, वैड एनालिसिस वैल्यू से संबंधित जो एनालिसिस किया जाता है वो भी है। तो ये इसकी कई सारी विधियाँ हैं। Last in last last in first out, first in first out, ये भी एक मेथड है जिसको आप लिफो या फिफो के नाम से जानते हैं। तो ये अलग-अलग मेथड्स हैं और इन सब का यूज़ भी अलग-अलग है, ये भी ध्यान रखना है। मार्केट पर अपनी जो है वो नज़र बनाए रखनी है कि मार्केट में हमारे प्रोडक्ट की जो डिमांड है वो कैसे, उसमें फ्लक्चुएशंस आ रहे हैं या बहुत ज़्यादा में तो नहीं आ रहे हैं, या तेज़ी से तो नहीं बढ़ रही है या तेज़ी से तो नहीं गिर रही है, वो सारी बातें भी हमें ध्यान में रखनी है। तो ऐसा करके भी हम और इन्वेंट्री मैनेजमेंट अच्छे से कर सकते हैं। अब बात एक और आती है इसमें कि भाई ऑप्टिमम लेवल ऑफ इन्वेंट्री, कि भाई एक इतना इन्वेंट्री तो हमारे पास होना ही चाहिए। जैसे कि भाई नए तो हम ऐसी स्थिति में नहीं आ जाएं कि भाई हमें माल का उत्पादन करना ही बंद करने की नौबत आ जाए, या ऐसी स्थिति भी नहीं हो कि वो माल जो है वो बहुत सारा भी हमारे पास पड़ा रहे। तो एक ऑप्टिमम लेवल हमें मेंटेन करना है। तो इस Physical Distribution टॉपिक में और ये तीन क्रियाएं हैं, there are three type of activities in this Physical Distribution Function. Number one storage function, इसका मतलब इसमें आपको स्टोरेज की व्यवस्था देखनी है। नंबर टू है ट्रांसपोर्ट फंक्शन, यानी ट्रांसपोर्टेशन पर ध्यान देना है। एंड नंबर थ्री है इन्वेंट्री मैनेजमेंट, कि भी हमारा जो इन्वेंट्री है या जो हमारे पास स्टॉक होता है उसको भी हमें अच्छे से मैनेज करना है ताकि हमारा काम जो है वो अच्छे से चलता रहे और टाइमली वो प्रोडक्ट्स बन जाएं, उनका प्रोडक्शन हो जाए और टाइमली वो बिक जाएं, और इस तरह से हमारी जो Marketing है वो भी इफ़ेक्टिव होती रहे या इफ़ेक्टिविटी उसकी जो है वो बनी रहे। तो आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। Thank you very much.